आप देख रहे हैं समाचार एजेंसी आफ इंडिया में साइन न्यूज उन्हें हिंदु धर्म में प्रथम पूज्य देवता माना गया है। जानकार विद्वानों के अनुसार भगवान श्री गनेश जी ने आठ अवतार लिये है। इस अवतार में भी वे मूशक पर सवार थे। आईए आज आपको गजमुख महात्मे की कथा बताते है। जानकार विद्वानों के अनुसार देवगन कहते है कि भगवान श्री और माता पार्वती की जोड़ी देखने में सबसे सुंदर है। उस जोड़ी के समान कोई भी सारी स्रिष्टी में काई भी जोड़ी नहीं है। जब यह बात सारे ब्रह्मान में गूँजने लगती है तब इस तारीफ को सुनकर कुबेर देव कैलाश परवत इस उद्देशे पहुचते है कि वे माता पार्वती और भगवान श्री के दर्शन करेंगे। पर्चाश परवत परपुछने पर कुबेर देव देखते है, कि भगवान शिव बहुत ही सुंदर देवों के देव महादेव पुरुश की तरह दिखाई दे रहे है और माता पारवती ब्रम्हान सुंदरी से भी सुंदर दिख रही है। एक कुबेर देव भैभीत हो गए और विक्षमा मांग कर वहां से भागने लगे माता पारवती के क्रोड से भैभीत कुबेर देव इस तरह कामपे की उनके अंदर से एक दानव लोभासुर पैदा हो गया लोभासुर के पैदा होते ही राक्षसों के देव शुक्राचारे बहुत प्रसन हुए उन्होंने लोभासुर को युद्ध आधी विद्या में निपुन करना आरंब कर दिया शुक्राचारे के आगरह पर भगवान शिव ने लोभासुर को पंचाक्षरी मंत्र की दीक्षा दी और तब के लिए चले गए फिर क्या था लोभासुर के द्वारा ओम नमः शिवाय मंत्र का लगातार ही जाब किया जाने लगा लंबे समय तक पंचाक्षरी मंतर का जाब करते रहने से भगवान शिव प्रसन हुए और वे लोभासुर के सामने प्रकट हुए एवन उन्होंने लोभासुर को अभय होने का वर्दान दे दिया असुरों के गुरु शुकराचारे के द्वारा लोभासुर को इस तरह शिक्षित किया था कि लोभासुर ने सम्यूची स्रिष्टी के समस्त असुरों को एकत्र किया और देवताओं के राजा इंद्र पर चहाई आरंब कर दी इसके बाद लोभासुर ने इंद्र के आसन पर कबजा जमाया जिससे इंद्रलोक में हाहाकार मच गया देवलोक पर विजे प्राप्त करने के बाद लोभासुर के मन में लोभ जागा और उसने तीनों लोकों को अपने कबजे में लेना आरंब कर दिया इस समे भगवान शिव क्यलाश परवत से दूर जंगल में साधना रथ थे लोभासूर के इस तांडव से सारे देवता बुरी तरह दुखी थे जब सारे देवताओं ने देवाधिदे महादे भगवान शिव का आवहान किया तब भगवान शिव ने उन्हें गजानन गजमुक भगवान गनेश की अराधना कर उन्हें प्रसंद करने की सलाह दी देवताओं ने गनेश जी का ध्यान लगाया और देवताओं की अराधना से भगवान गनेश प्रसंद हो गए और देवताओं के समक्ष प्रकट होकर उन्होंने देवताओं पर आए संकट को हरने का वचन दे दिया इसके बाद विध नहिरता भगवान श्री गनेश जी लोभासुर के सामने गजानन रूप में प्रकट हुए भगवान श्री गनेश जी के इस विशाल स्वरूप को देख कर लो भासुर थर थर कांपने लगा और उसकी बोलती बंद हो गई भगवान श्री गनेश जी के गजानन स्वरूप को देख कर लो भासुर रोने लगा और भगवान श्री गनेश जी की शरण में वह पशु बन गया इसके बाद उसके द्वारा बंदी बनाए गए देवताओं और उनके सारे सामराजे को वापस कर दिया गया अगर आप बुद्धी के दाता भगवान गनेश की अराधना करते है और अगर आप एक दंद भगवान गनेश के भक्त है तो कमेंट बाक्स में जे गनेश देवा लिखना न भूलिए जानकार विद्वानों के अनुसार इसी तरह की एक अन्ने कथा के अनुसार एक बार नंदी महाराज से माता पारवती की किसी आग्या के पालन में रियूटी हो गई जिसके बाद माता ने सोचा कोई तो ऐसा हो जो केवल उनकी आग्या का पालन करें तब मापारवती ने अपने उप्टन से एक बालक की आकरती बना कर उसमें प्रान डाल दिये इसके बाद माता पार्वती सनान के लिए गई और उन्होंने बालक को बाहर पहरा देने के लिए कहा माता पार्वती ने बालक को आदेश दिया था कि उनकी इजाजत के बिना किसी को अंदर नहीं आने दिया जाए जब भगवान शिव के गन आए तो बालक ने उन्हें अंदर जाने से रोक दिया इसके बाद स्वैम भगवान शिव आए तो बालक ने उन्हें भी अंदर नहीं जाने दिया जब बालक ने उन्हें अंदर जाने नहीं दिया तो भगवान शिव क्रोधित हो गए और उन्होंने बालक का सिर धर से अलग कर दिया ये सब देख कर माता पारवती क्रोधित हुई और उन्होंने उनके बालक को जीवित करने के लिए कहा तब भगवान शिव ने एक हाथी का सिर बालक के धर से जोर दिया तब से भगवान गनेश को गजानन भी कहा जाने लगा इसी तरह की एक अन्ने कथा भी जानकार विद्वान बताते है ब्रमहा वैवर्थ पुरान के अनुसार भगवान श्री गनेश जी के जन्म के बाद सभी देवतागनों ने उन्हें आशीरवाद दिया लेकिन शनी देव ने भगवान श्री गनेश जी की तरफ देखा भी नहीं इससे माता पारवती बहुत नाराज हुई और शनी देव से कहा कि वह बाल गनेश को आशीरवाद क्यों नहीं दे रहे है इस पर शनिदेव ने कहा कि उनके द्वारा गनेश जी को न देखना ही जादा सही होगा लेकिन माता पार्वती ने शनिदेव की बात नहीं मानी और उन्हें गनेश जी को देखने की आग्या दी शनी देव ने माता पार्वती की आग्या मानकर गनेश जी को देखा ही था कि शनी देव की वक्री द्रिष्टी के कारण गनेश जी का सिर उनके धर से अलग हो गया उसी समय गनेश जी को जीवन दान देने के लिए भगवान विश्णु गरूर पर सवार होकर हाथी का सिर लेकर आए और उसे गनेश जी के धर पर रख दिया इसी कारण भगवान श्री गनेश जी को गजानन कहा जाता है इसके अलावा कुछ अन्य बाते भी प्रचलन में है दौापर यूग में उनका वरन लाल है वे चार भुजाओं वाले और मूशक वाहन वाले है तथा गजानन नाम से प्रसिद्ध है दौापर यूग में गनपती ने पुनह पारवती के गर्ब से जन लिया वग गनेश कहलाए परन्तु गनेश के जन के बाद किसी कारणवश पारवती ने उन्हें जंगल में छोड़ दिया जहां पर पराशर मुनी ने उनका पालन पोशन किया ऐसा भी कहा जाता है कि वे महिश्मती वरेने वरेने के पुत्र थे कुरूप होने के कारण उन्हें जंगल में छोड़ दिया गया था इन्हीं गनेश जी ने ही रिशी वेद व्यास के कहने पर महा भारत लिखी थी इस अवतार में गनेश ने सिंदुर आसुर का वद कर उसके द्वारा कैद किये अनेक राजाओं ववीरों को मुक्त कराया था इसी अवतार में गनेश ने वरेने नामक अपने भक को गनेश गीता के रूप में शाश्वत तत्व ग्यान का उपदेश दिया अगर आप बुद्धी के दाता भगवान गनेश की अराधना करते हैं और अगर आप एक दंद भगवान गनेश के भक्त हैं तो कमेंट बाक्स में जे गनेश देवा लिखना न भूलिए यहाँ बताए गए उपाय, लाब, सलाह और कथन आदी सिर्फ माननिता और जानकारियों पर आधारित है यहाँ यह बताना जरूरी है कि किसी भी माननिता या जानकारी की समाचार एजेंसी ओफ इंडिया के द्वारा पुष्टी नहीं की जाती है यहाँ दी गई जानकारी में नहित जानकारी विभिन माधिमों, जोतिशियों, पंचांग, प्रफचनों, माननिताओं, धर्मगरंथों, दंतक्थाओं, किन्वदंतियों आधी से संग्रहित की गई है आपसे अनरोध है कि इस वीडियो या आलेक को अंतिन सत्य अत्वा दावान माने एवन अपने विवेक का उप्योग करें समाचार एजेंसी ओफ इंडिया पूरी तरह से अंध विश्वास के खिलाफ है किसी भी जानकारी या माननेता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेशगे से सलाह ले अगर आपको समाचार एजेंसी ओफ इंडिया में खबरे आदी पसंदा रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर वर सब्सक्राइब अवश्य करें हम नई जानकारी लेकर फिर हाजर होंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए जय हिंद में एंड़ अवश्य करें झाल झाल